हंसते हुए प्रभु राम ने गोसाई से पूछा, अरे मेरी अयोध्या वाली झांकी तुझे पसंद नहीं आई? मेरी मिथिला वाली झांकी पसंद नहीं आई? मैं दूल्हा बन के हूं वहां। या मेरी चित्रकूट वाली झांकी पसंद नहीं आई? वनवासी हूं मैं यहाँ, कितना सुंदर लगता हूं, कितनी बढ़िया बढ़िया झांकी है, और तू पहुंच गया लंका। तुझे लंका वाली झांकी क्यों पसंद आई? तो गोसाई कहते हैं, प्रभु तो मानस में जब तुलसीदास जी से पूछा गया, गोसाई आप ज्ञान की पद्धति से स्वस्थ होना चाहते हैं या जीवों को स्वस्थ करना चाहते हैं, या आपको प्रभु राम की ज्ञान वाली पद्धति पसंद आई या कर्म वाली पद्धति पसंद आई या भक्ति वाली पद्धति पसंद आई, कौन सी पद्धति आपको पसंद आई? तो गोसाई जी इन तीनों से हटकर एक नई पद्धति की बात करते हैं। गोसाई जी पहुंच गए लंका, सुबैल पर्वत। कहते हैं कि वहां पर्वत पर लंका में तीन शिखर हैं। लंका में एक शिखर है जिसको त्याग दिया है रावण ने। उस शिखर पे जाकर लक्ष्मण जी ने एक स्थान खोजा, बड़ा ऊबड़ खाबड़ है वो। तो उस पहाड़ के शिखर पे कोने में एक प्लेन लैंड, समतल भूमि उनको मिली, उस स्थान को खोजा। तो हंसते हुए प्रभु राम ने गोसाई से पूछा, अरे मेरी अयोध्या वाली झांकी तुझे पसंद नहीं आई? मेरी मिथिला वाली झांकी पसंद नहीं आई? मैं दूल्हा बन के हूं वहां। या मेरी चित्रकूट वाली झांकी पसंद नहीं आई? वनवासी हूं मैं यहाँ, कितना सुंदर लगता हूं, कितनी बढ़िया बढ़िया झांकी है, और तू पहुंच गया लंका। तुझे लंका वाली झांकी क्यों पसंद आई?
तो गोसाई कहते हैं, प्रभु जब आप रूप ध्यान करने कहते हैं तो भाव बनाने कहते हैं, तो जब हम भाव बनाएंगे तो फिर हृदय को भी अयोध्या बनाना पड़ेगा। यदि मैं मिथिला की झांकी अपने हृदय में लाऊंगा तो फिर मिथिला बनाना पड़ेगा हृदय को, और यदि मैं बनवासी राम की झांकी लाऊंगा तो चित्रकूट बनाना पड़ेगा अपने हृदय को। यहां तो बनाना पड़ेगा, लेकिन मुझे लंका वाली झांकी इसीलिए अच्छी लगती है क्योंकि यहाँ बनाना नहीं पड़ेगा, लंका तो है ही है, कोई परिश्रम ही नहीं करना है यहाँ। गोसाई कहते हैं मेरा तो हृदय ही लंका है, तो बनाना क्या। और कितना भी गंदा हो, कहीं कोने में तो जगह मिली जाती है ना, कहीं तो कुछ तो मेरा अच्छा होगा। जैसे लक्ष्मण जी को कोने में जगह मिल गई, ऐसे ही मेरे हृदय रूपी लंका में गोसाई कहते हैं प्रभु कहीं तो कोने में कोई जगह तो मिलेगी, कोई चीज तो मेरी भाएगी, कुछ तो अच्छा लगेगा, बाकी सब गंदा है। तो जब मेरा हृदय लंका है तो मुझे ध्यान नहीं करना पड़ता, वो ऑटोमेटिक है, स्वाभाविक है, नेचुरल। और कर्म पद्धति से कर्म योगी बनकर दशरथ जी ने बुलाया, राम पधारे। ज्ञान योगी पद्धति से जनक ने पुकारा, राम पधारे। भक्त योगी पद्धति से वाल्मीकि जी ने पुकारा, चित्रकूट राम पधारे। तो यहाँ कर्म योगी है, ज्ञान योगी है, भक्ति योगी है। तुलसीदास कहते हैं मुझसे पूछेंगे तो मैं कोई योगी नहीं हूँ, ना मैं कर्म योगी हूँ, ना मैं ज्ञान योगी हूँ, ना मैं भक्ति योगी हूँ। मेरा हृदय तो लंका है। मिथिला, अवध, चित्रकूट, यहाँ पद्धति के माध्यम से पुकारा गया और आप वहां पर पधारे, लेकिन लंका में किसी ने आपको निमंत्रण नहीं दिया।
ना ही आपको किसी ने निमंत्रण दिया, ना ही आपको बुलाने की कोई प्रतिज्ञा ली, बल्कि वहां का राजा तो कहता है तुम कभी मत आना, पैर भी मत रखना। और राम कहते हैं मैं जबरदस्ती आऊंगा और डट के बैठूंगा, भगाओ कैसे भगाते हो, तुम्हें विजय करा दूंगा, तुम्हें धन्य बना दूंगा। यहाँ जबरदस्ती का मामला है। तो गोस्वामी जी को ये जबरदस्ती वाला मामला पसंद है कि आओ लंका वाले हृदय में तुम जबरदस्ती घुस के बैठो, मैं कभी अपने आप अच्छा नहीं बन सकता, तुम आओ और जबरदस्ती मुझे अच्छा करो। ये पद्धति तुलसीदास जी ने चुनी। वो पद्धति का नाम क्या है? यही विधि कृपा, कृपा की पद्धति, कृपा की पद्धति, जहां व्यक्ति का अपना प्रयास नहीं, जहां सब कुछ कृपा पर निर्भर है। अब लंका में वो दृश्य का दर्शन कीजिए जहां आपको क्रम भी सीधा नहीं उल्टा मिलेगा। विभीषण, हनुमान, अंगद, सुग्रीव, ये चार लोग हैं, ठीक है। तो अब आप क्रम से नाम लेंगे, आप जितने भी जब क्रम से नाम लेंगे तो मुझे पता है आपका क्रम क्या होगा। आपका क्रम होगा हनुमान, अंगद, विभीषण, सुग्रीव, सबसे अंत में सुग्रीव, है ना। सबसे पहले हनुमान, फिर अंगद, ये क्रम है। जानते हैं लंका में ये क्रम नहीं है, ये चारों हैं प्रभु के पास, लेकिन क्रम देखिए यहां पर, यहां पे क्रम उल्टा हो गया।
प्रभु के सिरहाने सुग्रीव बैठे, कान के पास विभीषण बैठे, दोनों सर के पास। और अब प्रभु ने अपने दोनों चरण एक हनुमान जी की गोद में और एक अंगद की गोद में दे रखा है। अब देखने वाला बहिरंग रूप से यही सोचेगा ना, अरे इसके गोद में प्रभु ने सिर रखा है, क्या धनभागी होगा। हम तो बहिरंग देखते हैं, किससे ज्यादा बात करते हैं, किसकी ओर देखते हैं, किसको बुलाते हैं, किसको माला देते हैं, किसको चिपटाते हैं। हाँ, ये हमारा देखना है, हम यहाँ का देख नहीं पाते, हम बाहर का देखते हैं, खोखले। तो बाहर का देख के हम क्या देखते हैं? है सुग्रीव को देखिए, भगवान ने उसकी गोद पे सिर रखा है। विभीषण भगवान ने सर चढ़ाया है, कान के पास रखा है। ये दोनों सेवक हैं, अपना चरण दिए हैं। जहां पे कृपा होती है ना, वहां पे देखिए सभा दिखाती हूं आपको। कर्मियों की सभा में कर्म की महत्ता है, ज्ञानियों की सभा में ज्ञानी की महत्ता है, भक्तों की सभा में भक्ति की महत्ता है, लेकिन कृपा की सभा में दीनों की महत्ता है। हम लोग ये नहीं कर सकते। कोई स्वार्थी हो, हम क्या सम्मान देंगे? कभी नहीं। लेकिन प्रभु राम को देखिए, ये कृपा की सभा है जहां पे दीनों को हृदय से लगाया जाता है। सुग्रीव को राजपद दे दिया किष्किंधा ले, विभीषण को राजपद दे दिया, ले लंका ले ले। और जो देखने में मामूली से दिखते हैं हनुमान और अंगद, उनको राजपद नहीं राम पद दिया।
और राजपद के साथ मैंने आपको पहले भी बताया है, बड़ी बीमारी है, क्योंकि अपनी योग्यता का बड़ा अहंकार होता है ना, मुझे ये पोस्ट, मैंने पढ़ाई की है तो ये मुझे पोस्ट मिली है, बड़ा अहंकार होता है अपनी योग्यता का। तो ये जो पदवी होती है इसके प्रति इतनी आसक्ति होती है, ये जल्दी छूटती नहीं आसक्ति। इसीलिए राजपद छूट जाने के बाद भी आसक्ति बनी रहती। इसलिए भूतपूर्व प्रधानमंत्री, भूतपूर्व माने भूत उसको कहते हैं जो मरने के बाद भी जिंदा रहता है। ऐसे ही हमारी ये आसक्ति पदवी छूट जाने के बाद भी जीवित है, इसीलिए हम वो पदवी को छोड़ नहीं पाते, आसक्ति को, फिर भी अपने आप को कहलाना चाहते हैं एक्स, भूतपूर्व, भूत भूत कहलाना चाहते हैं। ये आसक्ति है, बड़ी बीमारी है, ये राजपद में बड़ी बीमारी है। लेकिन ये राजपद आज है कल नहीं रहेगा। रामपद आपको पता ही है, रामपद सदा सदा के लिए। यहाँ भूतपूर्व वाली कोई बात नहीं, यहाँ सनातन की बात है।